Hello guys, welcome to my channel gadgets of ayurveda and health tips में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक है prostate के मरीज़ के लिए राहत भरी खबर। तो आइए जानते हैं इस video के थ्रू क्या है वो खबर। prostate से पीड़ित मरीजों को अब ऑपरेशन कराने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि दवाइयों से भी ये ठीक हो सकता है। पूरे जीवन काल में 70 से 80% व्यक्ति इस बीमारी के शिकार होते हैं। 40 वर्ष की आयु के बाद लोगों में ये बीमारी पैर पसारने लगती है। खास बात यह है कि prostate की अनदेखी करने पर किडनी फेल होने की संभावना भी बढ़ जाती है। सेक्टर के जनरल हॉस्पिटल में प्रतिदिन करीब 30 prostate से पीड़ित मरीज इलाज कराने पहुंच रहे हैं। यूरोलॉजिस्ट का कहना है कि ऑपरेशन कराने के बाद लोगों को तमाम तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। मेडिकल साइंस के आंकड़ों के अनुसार यदि व्यक्ति 60 वर्ष से ज़्यादा उम्र का है तो 60% चांस दवाइयों से और 40% ऑपरेशन से ठीक होने की संभावना रहती है। अब आप सोचेंगे कि कब हो सकती है किडनी फेल। prostate का नॉर्मल साइज 18 से 20 ग्राम होता है। हर साल इसके आकार में 2.3 ग्राम की बढ़ोतरी होती है। यदि इस बीमारी से ग्रस्त किसी व्यक्ति का prostate का आकार 100 ग्राम से ज़्यादा बढ़ जाए तो ये किडनी के लिए घातक होता है। 4 से 5 साल तक इसकी अनदेखी करने पर पीड़ित व्यक्ति की किडनी फेल होने की संभावना बढ़ जाती है। अब आपके मन में प्रश्न आएगा कि ऑपरेशन के बाद क्या दिक्कतें आती है। ऑपरेशन के बाद 100 में से 100 लोगों का सेक्स के दौरान स्पर्म नहीं निकलता है, बल्कि पेशाब की थैली में चला जाता है। 2% लोगों में नपुंसकता के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। इसके अलावा ऑपरेशन के बाद यदि इंटरनल स्फिंक्टर कट गया तो यूरिन रुकने की समस्या पैदा हो जाती है। अब आप सोचेंगे कि prostate बढ़ने के लक्षण या सिम्टम्स क्या है। बार-बार यूरिन का आना, शौच करते समय यूरिन का टपकना, यूरिन करने के बाद दोबारा यूरिन की शंका होना, रात में 4 से 5 बार यूरिन करने के लिए जाना, यूरिन में खून का आना, मसाने के अंदर पत्थर का बनना, किडनी का फेल होना, काफ़ी देर तक बाथरूम के समय यूरिन का बाहर नहीं निकलना, ये सब सिम्टम्स आपको दिखेगा। अब आप सोच रहे हैं कॉम्प्लिकेशन के समय prostate के लक्षण क्या होता है। कॉम्प्लिकेशन के समय बार-बार यूरिन में इन्फेक्शन, खून, दोनों गुर्दों का सूजना, ये सब सिम्टम्स होता है। एज ग्रुप के हिसाब से गदूद से पीड़ित व्यक्तियों का आंकड़ा 40 वर्ष की उम्र में 8%, 50 से 60 वर्ष की उम्र में 50%, 70 वर्ष की उम्र में 70%, 80 वर्ष की उम्र आते आते मरीजों का आंकड़ा 100% तक पहुंच जाता है। ये बीमारियों का मरीज पके टमाटर, मशरूम, लहसुन, साबुत अनाज, फलियां ज़रूर अपनी डाइट में ऐड करना, क्योंकि ये चीज़ें खाने से गदूद या prostate की मरीजों को लाभ मिलेगा।
तो गाइज़ आज की video मैं यहीं पे एंड करती हूँ। अगर आपको मेरा video अच्छा और हेल्पफुल लगता है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना और मेरे चैनल की बाकी video को भी देख लेना ताकि आपको हेल्थ रिलेटेड और ब्यूटी रिलेटेड और जानकारी मिले। मिलती हूँ और एक इंटरेस्टिंग video के साथ।